जय हिंद, मैं शिव सर आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel SSC classes in my way में। आज हम आप देखिए, लास्ट टाइम आपने देखा कि एडजेक्टिव, एडजेक्टिव के आपने क्या-क्या देखा, काइंड्स देखा, ठीक है, और उस सभी काइंड्स को आपने देखा, और फिर लास्ट में हमने ये भी बताया कि डिग्री, ठीक है। तो आज हम जो पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे कि डिग्री कितने टाइप, जैसे लास्ट टाइम हमने आपको बता दिया था कि तीन डिग्री होती है, एक होती है आपकी पॉजिटिव, दूसरी कंपैरेटिव एंड लास्ट वन आपने देखा सुपरलेटिव डिग्री। लेकिन ये किसी भी एडजेक्टिव को बनाया कैसे जाता है, जैसे अगर हमने लिख दिया कि कोई ये है एडजेक्टिव, अब इसको आपको पॉजिटिव में बनाना है और कंपैरेटिव में बनाना है और किसमें बनाना है, सुपरलेटिव डिग्री में बनाना है, तो ये कैसे बनेगा, चलिए आज हम इसी के ऊपर डिस्कस करेंगे कि ये किसके, अ, मतलब कि ये, अ, कैसे बनेगा, तो ये हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो देखिए, अ, ठीक, देखिए आज हम डिस्कस करने वाले हैं, पहला पॉइंट तो ये कि क्या-क्या होता है ये हम समझते हैं। जैसे आप देखिए, पहले आप समझते हैं, हम आपको बता दें कि आपको कैसे बनाना। देखिए सिलेबल की मैं बात बता दूं आपको। देखिए अगर देखिए पहला पॉइंट ये है कि if word has one syllable, one syllable और समटाइम मतलब सम वर्ड हैज टू, मतलब एक्सेप्शन के तौर पे आप कह सकते हैं, अपवाद के तौर पे। मतलब अगर एक सिलेबल है, अब सिलेबल को बोलते हैं मांत्रा, मांत्रा बोलते हैं आई थिंक, ठीक है, सिलेबल को बोला जाता है मांत्रा। अगर सिलेबल एक हो तो वहां पर देखिए हम क्या करते हैं, वहां पर ना हम एडजेक्टिव को कंपैरेटिव बनाने के लिए, देखिए जैसे ये कोई एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव को कंपैरेटिव बनाने के लिए देखिए ऐसे हम समझते हैं, ठीक है, हम्म, तो ठीक है, कंपैरेटिव बनाने के लिए कंपैरेटिव बनाने के लिए और सुपरलेटिव बनाने के लिए, सुपरलेटिव बनाने के लिए हम क्या-क्या करते हैं। तो पहला पॉइंट आपको याद रखना, अगर ऐसा है तो कंपैरेटिव बनाने के लिए हम उसमें ई आर ऐड कर देते हैं और सुपरलेटिव बनाने के लिए हम उसमें ई एस टी जोड़ते हैं। क्या जोड़ते हैं? E S T, this is not A, E S T, E S T add करते हैं, ठीक। तो ये चीजें आपको सीखनी, और कैसे कैसे अभी हम देखते हैं, उसके कुछ एग्जाम्पल्स भी करते हैं। तो पहला आपने क्या समझा कि अगर कोई वर्ड वन एक सिलेबल हो, एक मात्रा हो, उसमें से स-, कुछ ऐसे भी होते हैं जो दो सिलेबल रख लेते हैं एक्सेप्शन के तौर पर। अगर ऐसा आता है तो हमें कंपैरेटिव डिग्री बनाने के लिए एडजेक्टिव में उसमें हम ई आर ऐड कर देते हैं और सुपरलेटिव बनाने के लिए हम उसमें ई एस टी को ऐड कर देते हैं। अगर ऐसा है तो ये क्या बन जाता है, ये बन जाएगा आपका कंपैरेटिव और ये बनेगा आपका सुपरलेटिव डिग्री बनती है। अच्छा, तो कुछ पॉइंट हम डिस्कस करते हैं, चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> आगे बढ़ने से पहले, हाँ ठीक है, हम दूसरा पेज लेते हैं, ठीक। पेज पे हम सेलेक्ट करते हैं तीसरा पेज, ठीक। इसमें करते हैं, देखिए अब आप समझे कि क्या-क्या कंडीशन है। जैसे मैं लिखना शुरू करता हूं, देखिए पॉजिटिव, पॉजिटिव, कंपैरेटिव, सुपरलेटिव, ठीक। अब देखिए ये है आपका पॉजिटिव, हम लिखते हैं स्वीट और स्मॉल, टॉल, और हम लिखते हैं बोल्ड, ठीक, और आपका है काइंड, ठीक, और लिख लेते हैं यंग, यंग। अब इसे हमें किस पे बदलना है, इसे हमें सीखना है कि कंपैरेटिव कैसे बनेगा, सुपरलेटिव। हमने क्या बताया भाई, कंपैरेटिव बनाने के लिए अगर एक सिलेबल है, अगर एक सिलेबल है तो उसमें हम क्या करेंगे, ठीक है, अगर एक सिलेबल है तो उसमें हमें ऐड करना होगा, उसमें हम क्या ऐड कर सकते हैं, ई आर, और अगर सु-, सुपरलेटिव बनानी है तो ई एस टी ऐड करते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, ऐसे करते हैं हम। तो चलिए समझते हैं। पहला पॉइंट ये है, पहला आपने समझा कि ये ऐसे है, ठीक। अब आगे देखिए, आगे की कहानी ये है।
अब पहले सिलेबल को समझते हैं, जैसे हमने कहा कि भाई एक सिलेबल। अब देखिए आप पढ़ें, जैसे आप पढ़ रहे हैं स्वीट, तो इसमें आप देखिए पहले वॉवेल्स, वॉवेल्स क्या है, दोनों साथ में आए हैं और इसको पढ़ा क्या जा रहा है, एक ही बार पढ़ा जा रहा है। अगर वॉवेल्स, पहले तो जैसे कोई भी वर्ड आए उसमें वॉवेल्स काउंट करिए कितने हैं, इसमें दो वॉवेल हैं बेस, इसमें दो वॉवेल्स हैं, हाँ बिल्कुल है, लेकिन क्या ये दो बार पढ़े जा रहे हैं? नहीं पढ़े जा रहे, एक ही बार में पढ़ दिए जा रहे हैं, बिल्कुल। जैसे आप इसे जब पढ़ेंगे स्वीट, तो ये एक ही बार में पढ़ दिया जा रहा है। जब एक ही बार में पढ़ दिया जाएगा, जब एक ही बार में पढ़ दिया जाएगा, ठीक है, ये क्या हो रहा है, स्वीट। तो ये अगर एक ही बार में पढ़ दिया जा रहा है तो ये क्या हुआ, अगर ये, अब देखिए इसे हम क्या पढ़ रहे हैं, स्वीट पढ़ रहे हैं, बिल्कुल पढ़ रहे हैं, लेकिन आपने पढ़ा क्या एक बार में, वन टाइम आपने पढ़ा। अगर वन टाइम में पढ़ा है इसका मतलब ये क्या है, एक ही बार, एक सिलेबल। ऐसे ही और भी अगर जब सामने हम आएंगे हम आपको बताएंगे, तो अगर ऐसे एक सिलेबल है, मतलब एक वॉवेल्स चाहे जितने हो, वॉवेल्स फिर से ध्यान से सुने, वॉवेल्स चाहे जितने हो, अगर वो एक ही बार में पढ़ दिए जा रहे हैं तो वो कहलाएंगे वन सिलेबल। क्या कहलाएंगे, वन सिलेबल। इसका मतलब एक मात्रा, मात्रा जैसे आप हिंदी में पढ़ते हैं। अगर वो दो बार पढ़े गए तो वो क्या कहलाएंगे, टू सिलेबल। वो क्या कहलाएंगे, टू सिलेबल। आई बात समझ में? चलिए I hope कि आपको समझ में आया होगा। ठीक, हम इरेज कर देते हैं। ठीक, तो ये हो गया आपका इरेज। ठीक, अब, अब इसको हम बदलते हैं। देखिए बदलने के लिए स्वीट है, अच्छा एक, एक सिलेबल है बिल्कुल। कंपैरेटिव बनाने के लिए क्या ई आर जोड़ेंगे, ई आर करेंगे कि नहीं करेंगे, और जब ई आर करेंगे तो इसमें हो जाएगा स्वीटर। और अगर सुपरलेटिव बनाना होगा तो हम क्या करेंगे, इसी में लगाएंगे E S T, E S T. ठीक, ऐसे ही स्मॉल, अब ये भी एक सिलेबल है, पढ़कर आप देख लें, स्मॉल तो स्मॉलर हो जाएगा। सुपरलेटिव क्या बनेगा, स्मॉलेस्ट। सुपरलेटिव क्या बन गया, स्मॉलेस्ट बन गया। टॉल टॉलर बन गया। सुपरलेटिव क्या बनेगा, टॉलेस्ट। बोल्ड बोल्डर, ठीक, बोल्डर। और सुपरलेटिव क्या बनेगा, बोल्डेस्ट। ऐसे ही काइंड का काइंडर, सुपरलेटिव काइंडेस्ट। ऐसे ही यंग का यंगर और यंगेस्ट।
यंगेस्ट, ठीक, ये चीजें आपको समझ में आई। तो आपने क्या देखा, अगर आपको एक, एक सिलेबल हो तो उसमें हम ई आर जोड़ करके कंपैरेटिव बनाते हैं और ई एस टी जोड़ करके सुपरलेटिव डिग्री बनाते हैं, ये आपने देखा, ठीक। अब अच्छा, कई बार क्या होता है कि व्हेन पॉजिटिव डिग्री ना, ऐसे कई बार होता है कि अगर पॉजिटिव डिग्री, जैसे, अ, थोड़ा सा हम चर्चा कर लेना चाहेंगे, तो चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट पेज पर, ठीक है। हम्म, सॉरी, एक्चुअली ना दिस इज न्यू ऐप, तो इसमें थोड़ा सा अभी अनकंफर्ट है। देखिए, अच्छा एक चीज़ आप हमेशा ध्यान देंगे, पॉइंट वन, कि अगर जैसे when the positive, positive ends in E, अगर ई से या ये मतलब कोई पॉजिटिव डिग्री हो, मतलब कोई एडजेक्टिव हो और वो ई से जुड़े, तो ना हम क्या करते हैं कंपैरेटिव बनाने के लिए, कंपैरेटिव के लिए हम सिर्फ आर जोड़ देते हैं, ठीक, आई बात समझ में। और सुपरलेटिव के लिए हम क्या करते हैं, ये ध्यान से सुने। अच्छा, ये कोई मतलब कोई विशेष वाली बात नहीं है कि आप वो करें ही, ठीक है, उसमें सिर्फ एस टी जोड़ देंगे। और जाहिर सी बात है जब पहले से लगा है तो आपने क्या करना, उसे हटाना थोड़ी ना, हमें लगाना तो वही है। तो ये एक अंडरस्टूड भी बातें हैं, और मैं इसे अगर बता भी देता हूँ तो ये कोई विशेष रूल नहीं है, ये तो अंडरस्टूड बातें हैं। जैसे अगर हम ऐसे देख लें आपका कि, अ, एग्जाम्पल में जैसे ब्रेव, तो इसमें देखिए लास्ट में ई है, तो अगर इसे कंपैरेटिव बनाएँगे तो हम क्या लगा देंगे, सिर्फ आर लगा दिया हमने, सिर्फ आर जोड़ा। और अगर इसके हम सुपरलेटिव बनाना है तो हमने क्या ऐड किया, ई एस टी जोड़ दिया, तो ब्रेवेस्ट, ब्रेवर एंड ब्रेव बन गया, यही तो है। तो वैसे ही जैसे लार्ज अगर आप समझ लें, लार्ज, तो ये क्या हो गया, लार्जर, और ये क्या हो गया, लार्जेस्ट। तो ये चीजें आपको समझ में आनी चाहिए। अब अच्छा, इसमें देखिए वॉवेल्स कितने, दो हैं, एक और दो, इसमें भी एक और दो, क्या लेकिन ये दो प-, दूसरा पढ़ा जा रहा है, लार्ज नहीं पढ़ा जा रहा है, ब्रेव नहीं पढ़ा जा रहा, पढ़ा एक ही जा रहा है, तो पढ़ने पे एक ही सिलेबल आ रहा है, तो ये एक सिलेबल है, इसलिए क्या हो गया, braver, larger, bravest and largest हो गया, ठीक। ये चीजें आपको ध्यान देनी है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं हम कि जैसे कुछ और भी, जैसे वो हम बात में करेंगे। अब हम बात करते हैं कि अगर सिलेबल दो हो, मोर देन टू सिलेबल, ठीक है, दूसरे पॉइंट में हम बात करते हैं अगर हमारा syllable more than two syllable हो, कितने हो। अब दूसरा पॉइंट हम ऐसे लिखते हैं कि if adjective has more than more than two syllable, अगर दो सिलेबल से, दो सिलेबल से ज्यादा हो तो आप क्या करेंगे, तो हम कहते हैं, देखिए कंपैरेटिव बनाने के लिए, कंपैरेटिव के लिए हम क्या करते हैं, उसमें मोर ऐड करते हैं। क्या करते हैं, मोर। और सुपरलेटिव बनाने के लिए हम क्या ऐड करेंगे, मोस्ट। ठीक, ये आई बात समझ में। इसमें अगर देखिए, अगर दो मात्रा से ज्यादा हो, ज्यादा हो तो क्या करते हैं, कंपैरेटिव बनाने के लिए हम मोर का यूज करते हैं, सुपरलेटिव बनाने के लिए हम मोस्ट का यूज करते हैं। जैसे एग्जांपल हम सीख कर लेते हैं, ब्यूटीफुल, ठीक, और एक लिखते हैं डिफिकल्ट, डिफिकल्ट, और एक वर्ड लिख लेते हैं इंडस्ट्रियस, इंडस्ट्रियस। अब देखिए ये है पॉजिटिव डिग्री, चूंकि फर्स्ट रूप है एडजेक्टिव का, ठीक, और है सभी के एडजेक्टिव हैं। अब इसे हम क्या करते हैं, अब हम इसे करते हैं, हमें क्या बनाना है, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव, ठीक। इसका क्या बनाएंगे, इसका कंपैरेटिव बनेगा मोर लगा के, मोर ब्यूटीफुल, और ये क्या बनेगा, मोस्ट ब्यूटीफुल। ये क्या बनेगा, मोर डिफिकल्ट, मोर डिफिकल्ट, और ये क्या बनेगा? मोस्ट डिफिकल्ट, मोस्ट डिफिकल्ट, ठीक। ऐसे ये बनेगा मोर इंडस्ट्रियस और ये बनेगा मोस्ट, ठीक है, इंडस्ट्रियस, मोस्ट इंडस्ट्रियस। अब इसमें जो देखने वाली बात यह है कि आप नोटिस कर सकते हैं, देखिए अब देखिए हमने क्या बताया कैसे आपको काउंट करना, पहले तो पढ़िए, ए, एक दो तीन है इसमें, चार पाँच सिलेबल है, मतलब पाँच वॉवेल्स हैं, फाइव वॉवेल्स हैं, बिल्कुल है। अब उसे पढ़े, ब्यूटीफुल, लगभग चार तीन सिलेबल, ये जो है ना एक ही बार में पढ़ दिया जा रहा है, ब्यूटी फिर टी फिर उसके बाद फुल, ये तीन सिलेबल। डी फी कल्ट, मतलब एक दो तीन सिले-, तीन वॉवेल्स है, मतलब एक, एक ही सिलेबल है दो बार, लेकिन तीन बार सिलेबल आ रहा है। अब उस, अ, सॉरी वॉवेल्स आए हैं, अब तीनों वॉवेल्स को पढ़िए, डी फी कल्ट, ये तो तीन पढ़े जा रहे हैं, ऐसे इंडस्ट्रियस, तो ऐसे ये दो से ज़्यादा है, तो इसलिए इनको सुपर कंपेरेटिव बनाने के लिए हम मोर का यूज़ करते हैं, ठीक है। और, अ, म, अ, सुपरलेटिव बनाने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, मोस्ट का यूज़ करते हैं। I hope आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। एक बार मैं पुनः पूरा, मतलब एक बार फिर से मैं पूरा आपको रिवाइज कर दूं, तो कौन सा लेकर ये ले लेते हैं, ठीक है। और आ जाते हैं हम पेज नंबर फर्स्ट में, दूसरे पे, ठीक। तो आपने देखा दूसरा, देखिए कंपैरेटिव डिग्री बनाने के लिए हम क्या ऐड करते हैं, ई आर ऐड कर देते हैं। अच्छा ये, ये कौन नहीं, चलिए कंपैरेटिव डिग्री बनाने के लिए हम क्या करते हैं, जब एक सिलेबल हो, एक मात्रा हो, तो हम कंपैरेटिव बनाने के लिए ई आर लगा देते हैं, और उसी में अगर सुपरलेटिव बनाना होता तो हम ई एस टी का जोड़ देते हैं, ई एस टी जोड़ देते हैं। चलिए अच्छा अगला हम देखते हैं कि क्या है। अगला में ये देखिए ये बना हुआ है, इसको देखिए, ये एक, एक सिलेबल है, बिल्कुल है, sweet sweeter sweetest, E R हमने जोड़ा, ई आर जोड़ा है। Small smaller smallest, tall taller tallest, bold bolder boldest, ऐसे kind kinder kindest, young younger youngest. जब कभी भी एक सिलेबल हो तो कंपैरेटिव बनाने के लिए ई आर का यूज करते हैं, ऐड कर देते हैं, और सुपरलेटिव बनाने के लिए ई एस टी का यूज कर देते हैं। ये आप हमेशा याद रखें, ठीक। अच्छा अगला देखते हैं।
अगला है आपका ये, ठीक, इसमें देखिए, और जब कभी भी मतलब पॉजिटिव जो डिग्री होती है उसमें अगर एस ई से शुरू हो तो वो कॉमन सी बात है कि उसमें हमें ई आर ही लगाना होता है, तो हम इसे ऐड कर देंगे, भाई ये हो गया, ये हो गया, बस बात खत्म हो जाएगा, ठीक है, बात तो वही हुई, ठीक है। अब आगे जो पॉइंट है वो हमें फिर से समझा दूं। अगला पॉइंट है आपका कि ये सुपरलेटिव डिग्री कैसे बनाई जाती है। अगर देखिए, if adjective has more than two syllables, अगर दो सिलेबल से ज़्यादा हो, अगर दो सिलेबल से ज़्यादा हो, देखिए अगर दो सिलेबल से ज़्यादा हुआ, जैसे एक या दो सिलेबल है तो हम क्या करते हैं, E R E S T का यूज़ कर देते हैं। अगर दो सिलेबल से ज़्यादा हुए तो कंपैरेटिव बनाने के लिए मोर का यूज़ करते हैं और सुपरलेटिव बनाने के लिए मोस्ट का यूज़ करते हैं, अगर दो मात्रा से ज़्यादा हो तो, ठीक है, तो हम ये करते हैं। जैसे ब्यूटीफुल, डिफिकल्ट, इंडस्ट्रियस, तो ब्यूटीफुल को बनाने के लिए आपने देखा मोर ब्यूटीफुल का यूज़ करें कंपैरेटिव, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो वॉवेल है वो ती-, चार पाँच मतलब तीन चार आए हैं और पढ़ने पर दो सिलेबल से ज़्यादा हो रहे हैं, तीन सिलेबल बन रहे हैं, ब्यूटीफुल, ठीक है, ब्यूटीफुल तीन बार ऐसे, इसलिए यहाँ पर मोर ब्यूटीफुल, और ये तीन सिलेबल वाले हैं इसलिए इसको सुपरलेटिव बनाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, मोस्ट का यूज कर रहे हैं। ऐसे डिफिकल्ट, इसे अगर पढ़ें डिफिकल्ट तो ये तीन बार पढ़े जा रहे हैं, तो इस-, इसलिए क्या बना, more difficult, most difficult, superlative बनाने के लिए। इंडस्ट्रियस, इंडस्ट्रियस, तो ये ती-, ये तीनों मिलकर एक ही बार पढ़े जा रहे हैं, ये एक, ये एक बार, तो ये मिला जुला के हुआ तीन सिलेबल से। तो अगर तीन सिलेबल हुआ तो हम क्या करेंगे, मोर लगाकर उसे क्या कर, मतलब अगर दो सिलेबल से ज़्यादा हुए तो, तो ये जब, अ, कंपैरेटिव बनेगा तो मोर इंडस्ट्रियस, सुपरलेटिव बनेगा तो मोस्ट बनेगा। I hope आपको समझ में आया होगा, और कोई भी point I don't think there is left, हाँ, कोई पॉइंट नहीं है, तो आप ऐसे समझे ये है आपका वो। तो I hope आपको समझ में आया। अगर कोई डाउट है तो आप ज़रूर हमसे पूछिएगा, कुछ और भी खास चीज़ें हम लेकर आएंगे इसको लेकर, कैसे क्या बनाते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।